क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूछा गया प्रश्न है, ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको एक्स वाई मानने की जरूरत नहीं है, पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, बहुत आसान तरीका बता रहा हूँ। प्रश्न है, बोल रहा है दोस्तों, दो संख्याओं का गुणनफल 45 और उनका अंतर 4 है, संख्याओं के वर्ग का योगफल है। देखिए क्वेश्चन ये बोल रहे हैं ना, दो संख्याएं हैं, उनका गुणनफल क्या है दोस्तों 45 है और अंतर क्या है दोस्तों 4 है। तो बोल रहे हैं दोस्तों उन दोनों संख्याओं का वर्ग यानी स्क्वायर कर दे और जोड़ दे तो क्या होगा, ये पूछ रहा है। तो देखिए ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए एक्स वाई बिल्कुल भी नहीं मानना है। यहाँ पे गुणनफल 45 बोल रहे हैं ना, तो आप ऐसी दो संख्या दोस्तों मन में सोचिए जिसका गुणनफल 45 होगा, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं 9 5, ठीक है, 9 गुने 5, 9 पच्चे 45 होगा, या 15 तिया 45 होगा, ये संख्याएं हो सकती है। या 45 गुने 1 करेंगे तो 1 गुने 45 कर सकते हैं तो 45 होगा, यही हो सकता है। तो आप ऐसे देखिए कौन दो ऐसी संख्याएं हैं जिनका अंतर 4 होगा। यहाँ पे देखेंगे 15 3 का अंतर दोस्तों क्या होगा, 12 हो जाएगा। यहाँ 9 5 का अंतर देखेंगे तो 4 होगा। तो दोनों संख्याएं कौन है दोस्तों, 9 और 5 है। इसी का अंतर क्या हो रहा है, 4 हो रहा है, और संख्याओं का गुणनफल क्या हो रहा है दोस्तों, 45 हो रहा है। समझ रहे हैं? थोड़ा सा इसमें दिमाग सोचेंगे तुरंत दिख जाएगा, पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं। आप चाहें तो 45 का गुणनखंड करके भी दो संख्याओं में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन इतना नहीं करना है। आप ऐसे ओरल सोच सकते हैं 9 पच्चे 45, ठीक है, या 5 9 45, ठीक है। अंतर क्या होगा दोस्तों, 4 है, 9 और 5 का अंतर क्या है, 4 है। यहां तक क्लियर है। पूछ रहे संख्याओं के वर्ग का योगफल, यानी इसका वर्ग 9 का वर्ग क्या होगा दोस्तों, 81 हो जाएगा, 5 का वर्ग क्या होगा दोस्तों, 25 होगा। इसी का योगफल पूछ रहे हैं, जो, जोड़ दे तो 5 1 6 हो जाएगा, 8 2 10 हो जाएगा, जोड़ने पे क्या हो गया 106, यही इसका आंसर होगा। देखिए 106 किस ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए ऐसे प्रश्नों को एक्स वाई बिल्कुल भी न मानिए, आप डायरेक्ट आंसर दीजिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, एक्स मानने की कोई जरूरत नहीं है, बहुत आसान तरीका बता रहा हूं, बिना पेन उठाए आप ऐसे प्रश्नों को आंसर देंगे। कैसे देंगे, पहले प्रश्न को एक बार अच्छे से पढ़िए। प्रश्न है दोस्तों, गणित की एक परीक्षा में 5 उम्मीदवारों द्वारा प्राप्त अंक, अंक लगातार 5 विषम पूर्णांकों में है, यदि उनके कुल अंक 185 है तो उच्चतम अंक कितने हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बोल रहा है, पहले प्रश्न समझिए, मैथ के प्रश्न कभी भी सॉल्व करिए तो प्रश्न को पढ़ के समझने का प्रयास जरूर करिए। यहाँ बोल रहा है गणित की एक परीक्षा में 5 उम्मीदवारों द्वारा प्राप्त जो अंक है दोस्तों क्या है, लगातार 5 विषम पूर्णांकों में है। लगातार 5 विषम पूर्णांक कैसे हो सकते हैं, जैसे एक है किसी का तो 3 है दूसरे का, उसका उसके बाद 5, इस तरह से लगातार है, ठीक है। तो यानी कितने हैं, 5 है। अब यहाँ पे देखिएगा 5 विषम पूर्णांकों में है और 5 उम्मीदवार है। बोल रहे हैं यदि उनके कुल अंक 150 हैं तो उच्चतम अंक कितने हैं, जिसको सबसे ज्यादा अंक मिला है वो क्या है, उसका अंक कितना है, ये पूछ रहा है। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे पांच उम्मीदवार है ना, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और अब और पांच विषम पूर्णांकों में है, और यहाँ पे बोल रहे हैं यदि उनके कुल अंक एक सौ पचासी है तो आप क्या करेंगे, बीच वाले का पूर्णांक निकालने के लिए यानी अंक निकालने के लिए आप एक सौ पचासी से क्या करेंगे दोस्तों, पांच है ना, तो पांच से भाग करेंगे। ध्यान दीजिएगा, पांच उम्मीदवार हैं, पांच से भाग करेंगे, ठीक है। तो पांच से कटाएंगे तो देखिए पांच तिहाई पंद्रह और पांच सत्ते पैंतीस होगा, ठीक है। यानी बीच वाला जो स्टूडेंट है उसका हो गया सैंतीस। ये जो भाग किए हैं ये बीच वाले स्टूडेंट का है, तो पांच है, टोटल स्टूडेंट कितने हैं पांच, तो सैंतीस के बाद दो स्टूडेंट ले लीजिए। सैंतीस के बाद अगला विषम संख्या क्या होगा उनतालीस, उसके बाद अगला विषम संख्या क्या होगा दोस्तों इकतालीस, ठीक है। और सैंतीस के पहले दो लेंगे तो सैंतीस के पहले पहला सैंतीस के पहले वाला विषम संख्या क्या होगा पैंतीस हो जाएगा, और पैंतीस के पहले वाला विषम संख्या क्या होगा दोस्तों तैंतीस हो जाएगा। यानी जो पांच लगातार जो विषम संख्याएं हैं वो क्या है दोस्तों, या विषम अंक कह लीजिए, तैंतीस, पैंतीस, सैंतीस, उनतालीस, इकतालीस। ये बीच वाला आया है, जब हम पांच से भाग किए ना, पांच उम्मीदवार है तो जब पांच से भाग किए तो क्या है बीच वाला, तो पूछ रहा है तो उच्चतम अंक कितना है, तो उच्चतम अंक बताइए इन सब में कौन है दोस्तों इकतालीस, इकतालीस सबसे उच्चतम अंक है। इकतालीस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। देखिए अगर न्यूनतम पूछता तो क्या बोलते हैं हम दोस्तों तैंतीस बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा तैंतीस बोलते हैं। आप चाहें तो दोस्तों ये तैंतीस, पैंतीस, सैंतीस, उनतालीस, इकतालीस जोड़ के भी देखेंगे तो एक सौ पचासी ही आएगा, ठीक है। आप चाहें तो चेक भी कर सकते हैं। यहां पे उनतालीस और इकतालीस दोस्तों जोड़ेंगे तो क्या होगा अस्सी हो जाएगा, ठीक है। यहां पे देखिए सैंतीस और तैंतीस दोस्तों जोड़ेंगे तो क्या होगा सत्तर हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा ये सत्तर हो गया, और ये पैंतीस, आठ सात पंद्रह, एक सौ पचास और पैंतीस जोड़ेंगे तो एक सौ पचासी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, एक सौ पचासी हो रहा है। तो इसके लिए पेन बिल्कुल भी नहीं उठाना है, आप डायरेक्ट आंसर कैसे देंगे हम आपको बता रहे हैं। ये पांच उम्मीदवार है तो पांच से भाग कर दीजिए, पांच तिहाई पंद्रह और यहाँ पे तीन पांच, पांच सत्ते पैंतीस, ये बीच वाले का आ गया। इसके बाद दो होंगे दोस्तों तो एक हो जाएगा उनतालीस, अगला क्या हो जाएगा दोस्तों इकतालीस। सबसे बड़ा पूछ रहा है तो आगे वाला इकतालीस। डायरेक्ट आंसर बस ओरल कर देंगे, बस आपको पेन उठाने की इसमें क्या जरूरत है, बस चाहेंगे दोस्तों तो ये दो से तीन सेकंड में सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। एक बात और बता दूं दोस्तों, क्वेश्चन आपको अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा, NOTIFICATION बेल को भी दोस्तों ऑन कर लीजिए ताकि आगामी एग्जाम के लिए हम जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो दें उसकी आपको NOTIFICATION मिले। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, पेन उठाने की इसमें भी जरूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इसमें आपको हम समझाएंगे कि कैसे ऐसे प्रश्नों को लिखा जाता है। समझिएगा, लिखने का पहले यहाँ पे समझिए और पढ़ के पहले समझिए। बोल रहे हैं दोस्तों दस स्त्रियां पंद्रह साड़ियाँ पाँच दिनों में बुन सकती हैं, तदनुसार 120 साड़ियाँ आठ दिनों में बुनने के लिए कितनी स्त्रियां चाहिए। तो इसको दोस्तों किस फॉर्मूले पे सॉल्व करते हैं, एम वन डी वन बटा डब्ल्यू वन बराबर एम टू डी टू बटा डब्ल्यू टू। ये फॉर्मूला हम आपको बताए हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, एम वन की जगह कितने लोग हैं दोस्तों, दस स्त्रियां हैं, ठीक है। पंद्रह साड़ियां, काम क्या हो रहा है दोस्तों, पंद्रह साड़ियां बुनने के, तो ये पंद्रह जो है ना दोस्तों ये नीचे आएगा डब्ल्यू वन की जगह पे, कितने दिनों में, पांच दिनों में, तो डी वन की जगह पांच दिन। अगले स्टेप में बोल रहा है एक सौ बीस साड़ियां, एक सौ बीस साड़ियां बुनने के लिए यानी कि डब्ल्यू टू की जगह एक सौ बीस जाएगा, समझिएगा। और ये बोल रहा है आठ दिनों में, यानी डी टू की जगह क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और यहाँ कितनी स्त्रियां चाहिए, एम टू की जगह आपको बताना है क्या होगा, एक्स मान सकते हैं, एम टू मान सकते हैं, कुछ भी। तो इसको आपको इतना फॉर्मूले तो आपको पता ही हो गया होगा, लेकिन हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट लिख रहे हैं। देखिए दस स्त्रियां हैं दोस्तों, कितने दिनों में, पांच दिनों में। काम क्या कर रही है दोस्तों, पंद्रह साड़ियां बुनने के लिए, ठीक है। आगे वाले स्टेप में क्या बोल रहा है दोस्तों, एक सौ बीस साड़ियां है, आठ दिनों में बुनने के लिए कितनी स्त्रियों की, की आवश्यकता होगी या कितनी स्त्रियां चाहिए बोल रहा है। तो यहाँ पे मान सकते हैं एक्स या एम टू मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ये एक सौ बीस है, ध्यान दीजिएगा। तो आप इसको कटा सकते हैं, डायरेक्ट भी कटा सकते हैं, या देखिएगा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, आठ से ये आठ कट जाएगा, दस पच्चे पचास, एम टू बराबर क्या आया दोस्तों पचास, एम टू बराबर क्या आया, एम टू बराबर दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, साफ से लिख देते हैं, ध्यान दीजिए, एम टू बराबर क्या आया है दोस्तों पचास स्त्रियां। यही आपका आंसर हो जाएगा, बस कुछ भी नहीं करना है, बस आप इतना लिखेंगे डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। और देखिए पचास किस ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन नंबर डी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। यानी कि एक सौ बीस साड़ियाँ आठ दिनों में बुनने के लिए कितनी स्त्रियां चाहिए, पचास स्त्रियां चाहिए, तो यानी ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। सिंपल तरीका बता रहा हूं, पहले प्रश्न को एक बार ध्यान से पढ़िएगा इसे भी, और दोस्तों एक बार अपने आप से भी सॉल्व करने का प्रश्नों को प्रयास आप जरूर किया करिए, वीडियो को पॉज कर दिया करिए, अपने आप से भी कोशिश जरूर किया करिए। क्वेश्चन है दोस्तों, कुछ बढ़इयों ने एक काम नौ दिन में कर देने का वचन दिया, परंतु उनमें से पांच अनुपस्थित थे और शेष आदमियों ने काम बारह दिन में पूरा कर दिया। बढ़इयों की मूल संख्या थी, बढ़इयों की मूल संख्या कितनी थी दोस्तों ये पूछ रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कुछ बढ़इयों ने क्या किए हैं दोस्तों, नौ दिन में काम करने का वचन दिया है, परंतु उनमें से क्या हो गए दोस्तों, पांच आए ही नहीं, ठीक है, पांच नहीं आए, अनुपस्थित थे। बोल रहे शेष आदमियों ने बारह दिन में काम पूरा किया, ठीक है, काम को क्या है दोस्तों, काम बारह दिन में पूरा कर दिया। पूछ रहा है बढ़इयों की मूल संख्या यानी जो पहले जो लगाने जाने थे कितने बढ़ई लगाए जाने थे, ठीक है। ये पूछ रहा है मूल संख्या, तो मूल संख्या मान लेंगे दोस्तों एक्स, ठीक है। तो यानी मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे एक्स बढ़इयों ने नौ दिन में काम करने का वचन दिया। होता क्या है दोस्तों, पांच अनुपस्थित हो गए, यानी कि x में से क्या हुए, पांच नहीं आए, तो और मिल लोगों ने मिलके शेष आदमियों ने क्या किया, बारह दिनों में काम को पूरा किया, ठीक है। ये गुने में बारह है, ठीक है, बारह दिनों में पूरा किया। अब देखिए कुछ भी नहीं करना है, x गुने नाइन करेंगे तो ये नाइन एक्स हो जाएगा, बारह में x से गुना करेंगे तो बारह एक्स हो जाएगा, और माइनस बारह गुने पांच करेंगे तो क्या होगा, बारह पच्चे साठ हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे आप क्या करिए, x एक तरफ कर लीजिए, संख्या एक तरफ कर लीजिए, माइनस में साठ उधर है, बराबर किधर आएगा तो क्या होगा, प्लस में साठ हो जाएगा। ये चीज समझ में आ गया। अब ध्यान दीजिए, ये हो गया। फिर उसके बाद से ये प्लस में नाइन एक्स बराबर को उधर जाएगा तो माइनस नाइन एक्स हो जाएगा, यानी बारह एक्स में से नाइन एक्स जाएगा तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स। यहाँ पे डायरेक्ट लिख दे रहे हैं, इतना समझ गए। तो ये आया क्या दोस्तों, थ्री एक्स बराबर क्या है, साठ है। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों, साठ बटा तीन, यानी x बराबर क्या हो जाएगा, तीन दूना के छः, बीस हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, x बराबर आपका, ये ध्यान दीजिएगा, x बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए, x बराबर बीस हो गया। यानी बढ़इयों की जो मूल संख्या थी वो क्या थी दोस्तों, बीस। बीस देखिए किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है दोस्तों, इसे भी आप लोग नोट जरूर कर लीजिए। चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक बात और बता दूं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अगर आप मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज पढ़ना चाहते हैं तो सेकंड वाले चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। सेकंड वाले चैनल का नाम एग्जाम फिनिशर है, जिसका लिंक दोस्तों हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। आप चाहें तो यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं एग्जाम फिनिशर। उस चैनल पे जाके दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, NOTIFICATION बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, उस चैनल पे हम आपको बता दें बेसिक मैथ पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक हम सारे कंप्लीट किए हैं, सारे जिसमें कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं, ठीक है, बेसिक पूरा कॉन्सेप्ट, ठीक है। और उस चैनल पे परसेंटेज की भी फुल क्लास चली है, तो उस चैनल से भी जुड़ के आप लोग लाभ जरूर उठाइए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ध्यान दीजिएगा कैसे सॉल्व करना है। प्रश्न पहले पढ़िएगा, पूछा गया प्रश्न है, और ऐसे प्रश्न दोस्तों आप कोई भी एग्जाम देंगे तो आपको जरूर देखने को मिलेगा। प्रश्न है, किरण के पास पचास रुपए तथा सौ रुपए के कुल पचासी नोट है, यदि उसके पास कुल धन पाँच हजार रुपए हो तो पचास रुपए के नोटों की संख्या क्या है, ये पूछ रहा है। तो देखिए ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, ध्यान दीजिए, किरण के पास पचास रुपए और सौ रुपए के कितने नोट हैं, पचासी नोट है। बोल रहे हैं यदि उसके पास कुल धन क्या है दोस्तों, पांच हजार हो, ठीक है, पांच हजार रुपए हो कुल धन टोटल, ध्यान दीजिएगा। तो पूछ रहे हैं पचास रुपए की नोटों की संख्या। इसको दोस्तों आप चाहें तो एक नोट की वैल्यू निकाल के, आप एलिगेशन रूल से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन हम आपको बता रहे हैं जिसमें आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं है। वो है मेथड का नाम है दोस्तों गो थ्रू ऑप्शन। ठीक है, क्या मेथड का नाम है? Go through option. हम ऑप्शन से सॉल्व करेंगे। पचास रुपए की नोट पूछ रहे हैं, मान लेंगे तीस नोट है। ध्यान दीजिएगा, पचास रुपए के जब तीस नोट है तो ध्यान दीजिएगा तीस गुने पचास, ध्यान दीजिएगा तीस गुने पचास मतलब पांच तीन पंद्रह सौ, पंद्रह सौ रुपए ये हो गए। जब तीस इसमें से घटा देंगे पचासी में से तो बचेगा क्या दोस्तों? पचपन। तो पचपन क्या हो जाएगा दोस्तों? सौ के होंगे, तो पचपन गुने सौ करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा? ये पचपन सौ हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ये पचपन सौ हो गया। पचपन सौ और पंद्रह सौ जोड़ेंगे तो क्या पांच हजार होगा? नहीं होगा, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। समझने का प्रयास करिए, ठीक है। ये नहीं होगा तो फिर ऑप्शन नंबर दूसरे की तरफ चलेंगे। मान लेंगे पचास रुपए के पचास नोट है, तो पचास गुने पचास यानी ये हो गया दोस्तों पच्चीस सौ रुपए हो जाएगा आपका। अब देखिए पचास जब ये नोट हो गए, पचासी टोटल नोट है, तो बचे कितने नोट दोस्तों? पैंतीस। पैंतीस और जोड़ लीजिए इसमें पैंतीस सौ, क्योंकि सौ सौ के नोट है तो पैंतीस होंगे तो पैंतीस सौ इसकी वैल्यू हो जाएगी। अब इसको जोड़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जीरो जीरो पाँच पाँच दस के जीरो तीन दो पाँच एक छः, ये छः हजार हो जा रहा है और होना कितना चाहिए दोस्तों? पाँच हजार, तो ये भी नहीं होगा। अब क्या करेंगे, मान लेंगे दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। ध्यान दीजिएगा, समझाने में टाइम लग रहा है, सॉल्व करेंगे तो टाइम नहीं लगेगा। देखिए आप डायरेक्ट आंसर पे जाएंगे जब ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो। मान लेंगे पचास रुपए के नोटों की संख्या क्या है दोस्तों? सत्तर है, तो पांच सत्ते पैंतीस सौ, ये क्या हो गया दोस्तों? पैंतीस हो गया। सत्तर नोट पचासी में से घटाएंगे तो बचा कितना दोस्तों? पंद्रह नोट। पंद्रह नोट किसके होंगे दोस्तों? सौ के होंगे, तो ये क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ ये हो जाएगा, ठीक है। अब जोड़िए पैंतीस सौ पंद्रह सौ जोड़ेंगे तो क्या इसकी वैल्यू होगी? पांच हजार रुपए हो रहा है, तो यानी कि ये पूरे कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है ऑप्शन नंबर सी। तो पचास रुपए की नोटों की संख्या क्या होगी दोस्तों? सत्तर होगी। पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ओरल कर सकते हैं। पांच सत्ते पैंतीस सौ हो जाएगा और बचा पंद्रह सौ, ये सौ सौ के नोट है पंद्रह तो पंद्रह सौ हो जाएगा, पैंतीस सौ पंद्रह सौ जोड़ेंगे तो ये पांच हजार हो जाएगा। बिना पेन उठाए आप आंसर दे सकते हैं। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन अच्छा लगा है लाइक शेयर जरूर करिए और एक।